Hello friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा टू कलर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो इस डिज़ाइन को बुनने के लिए मैंने ये टू कलर की वूल ली है और टेन नंबर की सिलाई ली है। ये एक मैंने वाइट कलर लिया है और एक मैंने रेड कलर लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बनाएंगे। बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसको डालिए, बनने के बाद बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बन के आएगी। तो इस डिज़ाइन को बुनने के लिए मैंने यहाँ पे टू के मल्टीपल में फंदे डाले हैं। जैसे पहले दो गिनिएगा, फिर से दो, फिर से दो, ऐसे गिनते जाएंगे। तो हमारे फंदे टू के मल्टीपल फंदे डालने के बाद एक्स्ट्रा फंदा कोई नहीं लेंगे, तो हमारा डिज़ाइन अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। ये हमारी राइट साइड है। ये मैंने चार सिलाइयों का बॉर्डर बनाया है, एक उल्टे एक सीधे का। अगर आपने किसी प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप बैक साइड से फंदे बढ़ा लीजिएगा, क्योंकि सीधी तरफ से राइट साइड से फर्स्ट रो से हमारा डिजाइन बनना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ से बॉर्डर बनाने के बाद जब हम फर्स्ट रो शुरू करेंगे तो यहीं से ही हम अपना सेकंड कलर ज्वाइंट कर लेंगे। डिजाइन बनाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और वीडियो डिज़ाइन पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चलिए तो डिज़ाइन बुनना शुरू करते हैं। ये राइट साइड है, फर्स्ट रो है। तो डिज़ाइन को सीखने के लिए प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो ये फर्स्ट रो है। फर्स्ट रो में हम स्टार्टिंग के दो फंदे बुनेंगे सेकंड कलर से, दो फंदे बुनेंगे, फिर दो फंदे हम ऐसे स्लिप करेंगे, फिर से चार फंदे बुनेंगे रेड के, दो, तीन, चार, फिर से दो स्लिप करेंगे, फिर से चार फंदे रेड के बुनेंगे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर चार फंदे रेड के बुनेंगे, तीन, चार, फिर से दो फंदे स्लिप करेंगे। जब आप लास्ट में आएंगे तो यहाँ पर आपके पास दो फंदे होंगे, इन दो फंदों को सीधा बुन लेंगे। तो ये हमारी फर्स्ट रो बन के कंप्लीट हुई। अब आएंगे हम रॉन्ग साइड में सेकंड रो पे। तो यहाँ से जो फंदे हमारे बुने हुए हैं उनको हम बुन लेंगे। तो ये दो फंदे बुनेंगे रेड कलर से, स्लिप है इनको स्लिप करेंगे, फिर से चार रेड के बनाएंगे उल्टे फंदे। रो हमारी बैक साइड से ये उल्टी बनती जाएगी, सिर्फ जो दो फंदे स्लिप हैं इनको स्लिप करेंगे, बुने हुए फंदों को बुन लेंगे। बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बन के आएगा और बिगनर्स भी इसको आसानी से बुन लेंगे।
ऐसे दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर से चार फंदे फिर से रेड के बुनेंगे। और आप इसको Two Colour में भी बना सकते हैं और आप इसको मल्टी कलर में भी बुन सकते हैं। इसके अंदर हमारी दो सिलाई बेस कलर की आएंगी, दो हमारी सेकंड कलर की आएंगी। अगर आप इसको मल्टी कलर में बुनना चाहते हैं तो जैसे अब यहाँ पे वाइट आएगी, फिर आगे रेड आएगी तो हम दूसरा कलर लगा लेंगे। और सेकंड में बनाएंगे तो दो कलर में बनाएंगे तो इन्हीं दो कलर से हम बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो ये एक फंदा हम यहाँ पर बनाएंगे और जो अब हमारे ये दो फंदे बीच में वाइट है, साइड में रेड है, रेड फंदे हमने अंदर की तरफ यहाँ करने हैं और वाइट बाहर करने हैं। या तो आप इनको ऐसे वाइट को इसमें डाल के रेड को निकाल के अंदर की तरफ कर लीजिए ऐसे, फिर इन फंदों को सीधा बुन लीजिए ऐसे। फिर ये रेड है, ये वाइट है, पहले रेड को बुनना है तो इसको बैक साइड से ऐसे सिलाई डाल लेंगे और ऐसे निकाल लेंगे और इस ऐसे अंदर की तरफ करके फिर इन दोनों फंदों को सीधा बुन देंगे। एक तरीका ये है फंदों को चेंज करने का। फिर ये बीच के दो फंदे सीधे बुनेंगे। और इससे भी आसान तरीका आपको मैं ऐसे बताऊंगी। यहाँ से जो ये फंदे चेंज करेंगे तो पहले हम फर्स्ट इस वाइट फंदे को ऐसे ही सीधा बुन लेंगे, फिर हम इस सेकंड फंदे को, रेड फंदे को बुनेंगे ऐसे। अब ये रेड पहले बुनना है, वाइट बाद में, तो रेड को बैक साइड से यहाँ से हम सीधा फंदा बनाएंगे, इसको उतारेंगे नहीं, फिर इस वाइट फंदे को बुन लेंगे। तो ऐसे भी ये बगैर फंदे चेंज किए ऐसे भी हम बुन सकते हैं, फिर भी ऐसे ही फंदे बन के आएंगे। तो दो फंदे हम फिर सीधे बनाएंगे, फिर से इन फंदों को चेंज करेंगे तो वाइट को पहले बनाएंगे, फिर रेड को बनाएंगे। अब ये रेड है, ये वाइट है, रेड फंदा हमने पहले बुनना है तो इसको बैक साइड से बुनेंगे और वाइट को आगे की तरफ से बुनेंगे ऐसे। फिर दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो। अब फिर ये दो वाइट हैं, दोनों तरफ रेड हैं, तो वो पहले हमने वाइट फंदा बुनना है तो वाइट को पहले बुनेंगे, फिर रेड को बनाएंगे। अब ये रेड वाइट है, ये रेड है, तो रेड फंदे को बैक साइड से सीधा फंदा बना लेंगे, फिर आगे की तरफ से वाइट को बनाएंगे। अब उतार देंगे लास्ट के फंदे को, फिर सीधा बुनेंगे। तो ये हमारी थर्ड रो बन के कंप्लीट हुई। अब आएंगे हम फोर्थ रो में, तो फोर्थ रो को हम पूरी को यहाँ से उल्टा उल्टा बना लेंगे। इसके अंदर हम कोई भी फंदा चेंज नहीं करेंगे, यहाँ से हमारी ये पूरी रो उल्टी बनती हुई जाएगी।
ये हमारी फोर्थ रो बन के कंप्लीट हुई। अब आएंगे हम राइट साइड में फिफ्थ रो में। तो यहाँ से देखिए अब हम अपना ये सेकंड कलर लगाएंगे। तो पहले हमने यहाँ पे ये दो फंदे बुन के फिर दो स्लिप किए थे। अब की बार जो फंदे ये बीच में दो हैं रेड के ऊपर, इन फंदों को हम स्लिप करेंगे, इन फंदों को बुनेंगे। तो यहाँ से इनको सीधा बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच। अब जो ये रेड के ऊपर दो फंदे हैं, इन फंदों को स्लिप करेंगे। फिर से चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार फंदे बुनेंगे। फिर ये बीच में दो फंदे हैं जो रेड के ऊपर, इनको स्लिप करेंगे। फिर से चार फंदे बुनेंगे। ये हमारी राइट साइड और हमारी ये पांचवी सिलाई है ऐसे। फिर इन दो फंदों को स्लिप करेंगे, फिर से लास्ट के पांच फंदे सीधे बुन देंगे। पांचवी सिलाई बन के कंप्लीट हुई। अब आएंगे हम रॉन्ग साइड में छठी सिलाई में। तो छठी सिलाई को यहाँ से देखिए, जो फंदे बुने हुए हैं उनको हम बुन लेंगे। तो ये पांच फंदे बनाएंगे यहाँ पर उल्टे, पांच फंदे उल्टे बुन लिए। अब जो ये स्लिप फंदे हैं इनको फिर से स्लिप करेंगे, फिर से ये चार फंदे उल्टे बनाएंगे। अब ये दो वाइट हैं, इनको फिर से स्लिप करेंगे, फिर से चार रेड के बनाएंगे। तो बुने हुए फंदे बुनते जाएंगे और स्लिप फंदे इनको स्लिप करते जाएंगे और पूरी रो को ऐसे ही हम उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी छठी सिलाई बन के कंप्लीट हुई रॉन्ग साइड से। अब आएंगे हम सीधी तरफ राइट साइड में, यहाँ पर सातवीं सिलाई में। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब हम क्या करेंगे। तो ये वाइट धागा लेंगे और ये आगे के हम चार फंदे बुनेंगे, एक दो तीन और चार। अब ये वाइट फंदे के साथ में एक रेड फंदा है, इस फंदे को और इसको चेंज करेंगे, वाइट बाहर की तरफ करेंगे, रेड अंदर की तरफ। तो पहले हम वाइट फंदा बुन लेंगे ऐसे, फिर रेड को बुनेंगे ऐसे। अब फिर ये वाइट है, रेड है, रेड पहले बुनना है तो इसको बैक साइड से बुनेंगे ऐसे, फिर वाइट को आगे की तरफ से बुनेंगे, फिर ये दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो। फिर से इनको चेंज करेंगे, तो पहले ये वाइट फंदा बुनेंगे, फिर ये रेड फंदा बनाएंगे। अब फिर ये वाइट है, ये रेड है, रेड को हमने पहले बुनना है तो इसको पीछे की साइड से ऐसे बुन लेंगे।
और फिर वाइट को आगे की तरफ से, तो ऐसे बुनेंगे। फिर दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो। फिर इनको चेंज करेंगे तो वाइट को आगे की तरफ से बनाएंगे और रेड को यहाँ से बनाएंगे। अब ये वाइट है, ये रेड है। रेड पहले बुनना है तो रेड को हम पीछे की तरफ से बुन लेंगे और वाइट को आगे की तरफ से बुनेंगे। अब ये लास्ट के चार फंदे सीधे बनाएंगे। तो ये हमारी सातवीं सिलाई बन के कंप्लीट हुई। अब आ गए हम आठवीं सिलाई में, रॉन्ग साइड में। तो यहाँ से इस पूरी रो को हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान डिजाइन है और बिगनर्स भी इसको आसानी से बुन लेंगे, जिसको थोड़ी सी भी बुनाई आती है। सिर्फ उल्टी सीधी सिलाई है और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। ये बहुत ही आसान डिजाइन है। इसमें बगैर धागा घुमाए हम टू कलर का बहुत ही प्यारा सा डिजाइन ये बना लेंगे। और बच्चों के प्रोजेक्ट पे तो ये डिजाइन बहुत ही प्यारा बन के आता है। किसी भी प्रोजेक्ट में बच्चों की डालिए, बहुत ही सुंदर डिजाइन है। तो ये हमारी आठवीं सिलाई रॉन्ग साइड से उल्टी बन के कंप्लीट हुई। तो ये हमारा टोटल आठ सिलाइयों का डिजाइन था। तो ये हमारी आठ सिलाई ऐसे बन के आई और डिजाइन हमारा नजर आने लगा। अब फिर हम दोबारा से डिजाइन, जैसे पहले हमने ये डिजाइन यहाँ पे था, अब ये बीच में था, अब फिर ये डिजाइन यहाँ पे आएगा। तो दो फंदे हम बुन के ये फंदे स्लिप करेंगे, दो स्टार्टिंग के बुनेंगे, ये स्लिप करेंगे, फिर चार फंदे बुनेंगे, फिर दो स्लिप करेंगे। तो जब आप बार बार इन आठ सिलाइयों को रिपीट करेंगे तो आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा डिजाइन ये बन के आ जाएगा और बनाना बहुत ही आसान है। आप इसको टू कलर में भी बना सकते हैं और आप इसको मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। अगर आप इसको मल्टी कलर में बुनना चाहते हैं तो जैसे मैंने यहाँ पे दो सिलाई वाइट की बनाई, दो रेड की बनाई, दो वाइट की, दो रेड की। आप जैसे दो सिलाई वाइट की, फिर रेड, फिर वाइट, फिर और कोई कलर लगाएंगे तो ये मल्टी कलर में बनता चला जाएगा। बहुत ही प्यारा डिजाइन है और बनाना भी बहुत आसान है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, कलर कॉम्बिनेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल सके। और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा। Thank you.